मैं Rajender Gandhi अपने YouTube चैनल में आपका स्वागत करता हूं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन अवश्य दबा दें। आज के वीडियो में हम आपकी पाठ्य पुस्तक के छठे पाठ के अभ्यास पर चर्चा करने वाले हैं, जिसका नाम है सदाचार। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। छठे पाठ के अभ्यास का पहला प्रश्न है, सर्वान श्लोकान सस्वरम गायत, सभी श्लोकों का सस्वर गायन करना है। अगला है, उपयुक्त कथनानां समक्षम आम, अनुपयुक्त कथनानां समक्षम न इति लिखत। जो कथन सही हैं उनके आगे आम अर्थात हाँ लिखना है, और जो कथन सही नहीं है उनके आगे न अर्थात नहीं लिखना है। पहला है, प्रातः काले ईश्वरम स्मरेत, प्रातः काल ईश्वर का स्मरण करना चाहिए। ये कथन सही है, इसके आगे लिखेंगे आम अर्थात हाँ। अगला है, अनृतम ब्रूयात, झूठ बोलना चाहिए, ये गलत है, इसके आगे लिखेंगे न। अगला है, मनसा श्रेष्ठ जन्म सेवेत, मन से श्रेष्ठ व्यक्ति की सेवा करनी चाहिए, इसके आगे लिखेंगे आम, ये कथन सही है। अगला है, मित्रेण कलहम कृत्वा जनः सुखी भवति, मित्र से झगड़ा करके व्यक्ति सुखी होता है, ये कथन गलत है, इसके आगे लिखेंगे न। अगला है, श्वः कार्यम अद्य कुर्वीत, कल का कार्य आज ही कर लेना चाहिए, ये कथन सही है, इसके आगे लिखेंगे आम अर्थात हाँ। अगला प्रश्न है, एक पदेन उत्तरथ, एक पद में उत्तर देना है। सबसे पहले है, कह न प्रतीक्षते, कौन प्रतीक्षा नहीं करती, इसका उत्तर है मृत्यु, क के स्थान पर आ जाएगा मृत्यु। अगला है, सत्यता कदा व्यवहारे स्यात्, सच्चाई कब व्यवहार में होनी चाहिए, इसका उत्तर है सर्वदा अर्थात हमेशा, कदा के स्थान पर आ जाएगा सर्वदा। किम ब्रूयात, क्या बोलना चाहिए, इसका उत्तर है प्रिय सत्यम, प्रिय सत्य बोलना चाहिए, किम के स्थान पर आ जाएगा प्रिय सत्यम। अगला है, केन सह कलहम कृत्वा नरः सुखी न भवेत्, किसके साथ झगड़ा करके व्यक्ति सुखी नहीं रहता, इसका उत्तर है मित्रेण, मित्र के साथ, केन के स्थान पर आ जाएगा मित्रेण। अंत में है, कह महारिपु अस्माकं शरीरे तिष्ठति, कौन सा महान शत्रु हमारे शरीर में रहता है, इसका उत्तर है आलस्यम अर्थात आलस्य, कह के स्थान पर आ जाएगा आलस्यम।
अगला है रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। रेखांकित पदों को लेकर प्रश्न निर्माण करना है। सबसे पहले है मृत्यु न प्रतीक्षते, मृत्यु प्रतीक्षा नहीं करती। तो इसका प्रश्न बनेगा क्या न प्रतीक्षते, कौन प्रतीक्षा नहीं करती। मृत्यु के स्थान पर आ जाएगा कह। अगला है कलहम कृत्वा नरः दुखी भवति, झगड़ा करके मनुष्य दुखी होता है। इसका प्रश्न बनेगा किम कृत्वा नरः दुखी भवति, क्या करके व्यक्ति दुखी होता है। अगला है पितरम कर्मणा सेवेत, पिता की कर्म से सेवा करनी चाहिए। इसका प्रश्न बनेगा कम कर्मणा सेवेत, किसकी कर्म से सेवा करनी चाहिए। पितरम के स्थान पर आ जाएगा कम। अगला है व्यवहारे मृदुता श्रेयसी, व्यवहार में कोमलता श्रेष्ठ है। प्रश्न बनेगा व्यवहारे का श्रेयसी, व्यवहार में कौन श्रेष्ठ है। अगला है सर्वदा व्यवहारे ऋजुता विधेया, हमेशा व्यवहार में सरलता होनी चाहिए। इसका प्रश्न बनेगा कदा व्यवहारे ऋजुता विधेया, कब व्यवहार में सरलता होनी चाहिए। सर्वदा के स्थान पर आ जाएगा कदा। इस भाग में हमने जिन प्रश्नों का निर्माण किया है उन सब के आगे अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह अवश्य लगाना है। अगला प्रश्न है प्रश्न मध्य त्रीणि क्रियापदानि सन्ति। प्रश्न के मध्य में तीन क्रियापद हैं, इनका प्रयोग करके हमने सार्थक वाक्य बनाने हैं। पहले इनका मतलब समझ लीजिए। ब्रूयात बोलना चाहिए, सेवेत सेवा करनी चाहिए, स्यात होना चाहिए। पहले हम ब्रूयात के वाक्य बनाएंगे, फिर सेवेत के और फिर स्यात के। सबसे पहले है क, सत्यम प्रियम च ब्रूयात, प्रिय सत्य बोलना चाहिए। उसके बाद है ख, अनृतम प्रियम च न ब्रूयात, प्रिय झूठ नहीं बोलना चाहिए। उसके बाद है ग, सत्यम अप्रियम च न ब्रूयात, अप्रिय अर्थात कठोर सत्य नहीं बोलना चाहिए। उसके बाद है घ, मनसा मातरम पितरम च सेवेत, मन से माता पिता की सेवा करनी चाहिए। उसके बाद है अण, वाचा गुरुम सेवेत, वाणी से गुरु की सेवा करनी चाहिए। उसके बाद है च, श्रेष्ठ जन्म कर्मणा सेवेत, श्रेष्ठ व्यक्ति की कर्म से सेवा करनी चाहिए। उसके बाद है छ, व्यवहारे सदा औदार्यम स्यात्, व्यवहार में हमेशा उदारता होनी चाहिए। अंत में है ज। व्यवहारे कदाचन कौटिल्यम न स्यात्, व्यवहार में कभी भी कुटिलता नहीं होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, मंजुषातः अव्यय पदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। इस बॉक्स से अव्यय पद लेकर रिक्त स्थान भरने हैं। सबसे पहला है, भक्त है सदा ईश्वरम स्मरति, भक्त हमेशा ईश्वर को याद करता है। यहाँ भरा जाएगा सदा, अर्थात हमेशा। अगला है, असत्यम न वक्तव्यम, झूठ नहीं बोलना चाहिए। यहाँ भरेंगे न, अर्थात नहीं। अगला है, प्रियम तथा सत्यम वदेत, प्रिय तथा उसी प्रकार सत्य बोलना चाहिए। यहाँ भरा जाएगा तथा, अर्थात उसी प्रकार। अगला है, लता मेधा च विद्यालयम गच्छतः, लता और मेधा विद्यालय जाती हैं। यहाँ भरेंगे च, अर्थात और। अगला है, अपि कुशली भवान, क्या आप कुशल हैं? यहाँ भरा जाएगा अपि, अर्थात क्या। प्यारे बच्चों, वैसे तो अपि का मतलब होता है भी, परंतु अगर अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह है और अपि पहले लगा हुआ है तो उसका मतलब होता है क्या। अगला है, महात्मा गांधी कदाचन अहिंसा न अत्यजत, महात्मा गांधी ने कभी भी अहिंसा नहीं छोड़ी। अगला प्रश्न है, चित्रम दृष्ट्वा मंजुषातः पदानि च प्रयुज्य वाक्यानि रचयत। चित्र देखकर इस पेटिका से पद लेकर हमने वाक्य बनाने हैं। पहले आप इनके अर्थ समझ लीजिए। लिखती अर्थात लिखता है, कक्षायाम कक्षा में, श्याम पट्टे ब्लैक बोर्ड पर, लिखंती लिखते हैं, सह वह, पुस्तिकायाम पुस्तिका में, शिक्षक अध्यापक, छात्राः छात्र, उत्तराणि उत्तर, प्रश्नम प्रश्न, ते वे। पहला वाक्य बनेगा सह शिक्षक है, वह अध्यापक है। अगला है शिक्षक है कक्षायाम श्यामपट्टे प्रश्नम लिखती, अध्यापक कक्षा में श्यामपट्ट पर प्रश्न लिखता है। अगला वाक्य है ते छात्राः, वे छात्र हैं। अगला वाक्य बनेगा छात्राः पुस्तिकायाम उत्तराणि लिखन्ति, छात्र पुस्तिका में उत्तर लिखते हैं। प्यारे बच्चों, आज का अभ्यास कार्य यहीं समाप्त होता है। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर लें। धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो की सूचना मिल सके। धन्यवाद। आप सबका कल्याण हो।